अवदपुरी सोहई एई भाथी प्रभु मिलन आई जनुराती अवदपुरी इस प्रकार सोबित हो रही है मानो प्रभु से मिलने आई हो आज देश के सश्षी प्रधान मंत्री आदनिय सी नरिंद्र मोदी जी का अयोध्या में आगमन होकर के नए भारत के एक नए अयोध्या का वह स्वयम लोकारपन करने के लिए आये हैं बायोबेनो इस औसर पर आप सब की ओर से उत्तरप्रदेश वासियों की ओर से और देश और दुनिया भर के रामभक्तों की ओर से मैं आदनिय प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत करता हूं अविनंदन करता हूं मंजपर उपस्तेत आदनिय प्रधान मंत्री जी प्रदेश की मान्य राज्यपाल आदनिया स्रीमति आनंदी वेन पतेल जी केंद्रिय रेल मंत्री मान्यसी अस्वनी वैशनों जी केंद्रिय नागरिक उड्डियन और इस्ताथ मंत्राले के मंत्री मान्यसी जोटरादित्य सिंधिया जी जनरल वीके सिंग जी उतरप्रदेश सरकार में मेरे सयोगी उपमुख्य मंत्री तुए सी केशो प्रसाद मोर्या जी, सी ब्रजेश पाठक जी, मंत्री मंडल के मेरे सवी सयोगीगाण, यहां के मान्य सांसत सी लल्लू सिंग जे, अन्य सवी सम्मानित जन प्रतनिदीगाण, और उपस्तित भायों और बहनों, अवद पुरूई, प्रभ जी, सकल सोभा के खानी, प्रभु आ रहे हैं, और 22 जन बरी को आधनिय प्रधान मंत्री जी के ही करकमलों से, प्रभु अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हो रहे हैं, भायो बेनों, पांच सो वर्सों का अंतजार समाप्त होने जा रहा है, प्रभु के आगमन के पहले, अयोध्या को दुनिया की सुन्दर्तम नगरी की रूप में स्थापित करेंगे, और भायो बेनों, आज आपने देखा होगा, जिस भव्यता के साथ प्रधान मंत्री जी का स्वागत अयोध्या वाश्यों ने किया है, ये एक नए भारत की नए अयोध्या का दर्सनम सब को क पराता है, अयोध्या बेहत्रीन, फोर लेन, सिक्स लेन और एट लेन की कनेक्टिविटी, रोड कनेक्टिविटी से, रोड मार्ग से जुड़ा है, इसका उद्गाटन प्रधान मंत्री जी के करकमलों से भी ओने जा रहा है, रेल की बेहत्रीन सुविधा, अयोध्या से, नए रेल्वे स्टेशन के साथ साथ, बंदे भारत, ट्रेन का सुभारंब, और दो नई ट्रेन, अम्रित भारत के नाम पर, आधने प्रधान मंत्री जी ने अयोध्या को सीता मनी से, प्रवराम की जनम भूमी से, माता सीता के प्रगटी करण के अस्तल पर जोडने के लिए, इस वेलिय की कारिक्रम को भी आज सुभारंब किया है, और साथ साथ, बग्मान राम तो त्रेता में पुस्वग विमान से अयोध्या यह होंगे, आध प्रधान मंत्री जी ने इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उपहार भी अयोध्या वास्यों को दे दिया है, इसका उधगाटन करके प्रधान मंत्री जी यहाँ पर आये हैं, उत्तरप्रदेश के विकास और अयोध्या के विकास से जुड़ेवे हजारों करोड की इन प्रयोचनाओं के लिए, मैं उत्तरप्रदेश वास्यों की ओर से आधनिये प्रधान मंत्री जी का हिरदे से आभार व्यक्त करता हूं, उनका स्वागत करता हूं, अविनंदन करता हो वह अभेनों यह वही अयोध्या है जहां का नाम लेने में लोग संकोच करते थे आने की बात तो दूर एक नेया रिकौर्ड भी बन गया है अयोध्या आने वाले सबसे अधिक समय तक आने वाले और सबसे अधिक बार आने वाले प्रधान मंत्री में भी मोदी जी का नाम आ गया है हरेक उसर पर जो उत्तरप्रदेश को अयोध्या जैसे विरासत से जुड़ीवी नगरियों को एक नई पैचान दिला सके वा मोदी जी के करण संबह हो पाया है भायोवेनों और इसलिए आज प्रधान मंत्री जी 22 जन्वरी के पहले विकास से जुड़ीवी, इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ीवी, कनेक्टिविटी से जुड़ीवी अयोध्या को बेहतरीन स्विविधाओं से युक्त इन सभी स्विविधाओं से संपन कर रहे हैं तो इस कारिक्रम में हम सब का यह दायुत तो बनता है कि हम प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत करें, अविलंदन करें और मैं इस बात के लिए भी प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से आभार ब्यक्त करता हूँ प्रभुराम से इस लोग का मिलन कराने वाले तरकाल दरसी रिसी मौरसी बालमीकी जी के नाम पर इस अंतराश्टिय हवाई अड़े का नाम प्रधान मंत्री जी ने किया है इसके लिए हम सब अभारी हैं क्योंकि रामयन को लौकिक रूप से हम सब तक पहुचाने वाले पहले रिसी मौरसी बालमीकी है उनके नाम से इस अंतराश्टिय एरपोर्ट का नाम करण भारत के अंदर भारत की परंपरा पर भारत की विरासत पर गौरव की अनभूती करने वाले हर नागरी को गौरव की अनभूती कराने वाला या च्छन होगा मैं आज के सौसर पर आदनिय प्रधान मंत्री जी का मंचासीन अपने सभी आगत अतितियों का और आप सभी का हिर्दे से स्वागत और अभिनंदन करते वे आगामी समय के लिए हम सब अपने दाहितों का निर्वहन करने की तैयारी कर पाएंगे अयोध्या में 22 जन्वरी के बाद अयोध्या को अतिति देवो भवा का एक नया अनभवो देश और दुनिया को कराना है और इसके लिए हम सब पूरी तैयारी के साथ 22 जन्वरी के कारिकरम में अतितियों के स्वागत के लिए उसी तत्परता से इसी जोश खरोश के साथ हम कार कर पाएंगे इस विश्वाज के साथ मैं एक बार फिर से आप सब की और से प्रदेश वासियों की और से सभी राम भक्तों की और से आधनिये प्रधान मंत्री जी का फिर्दे से स्वागत और अभिनंदन करता हूं धन्यबाद जैहिं धन्यबाद माननी और अब समय है 15,700 करोड की केंद्र और राजी सरकार की 46 परियोजनाओं के शिला न्यास और लुकारपन की जो नई अध्या की नए स्वरूप को साकार करेंगी मैं बहुत ही आदर के साथ माननी प्रधान मंत्री जी से अनुरोध करूंगी कि वो रिमोट का बटन दबा कर